Welcome to my channel teaching and stitching. तो आज हम बनाएंगे बहुत ही प्यारा trouser का डिज़ाइन। तो इस तरह से आपने trouser ले लेना है, कपड़ा ले लेना है और इस trouser को ऊपर रखते हुए ही हम cutting करेंगे बहुत ही इजी तरीके से। तो जिन बहनों को cutting करना नहीं आता trouser, तो वो बहुत ही आसानी से इस method से trouser cutting करना सीख सकती हैं। तो इस तरह से आपने क्या करना है कि trouser को ले लेना है। ये हमारी जो 10 साल की बच्ची है उसका trouser है ये। तो सेम इस तरह से हमने इसको, अगर आपने भी 10 साल की बच्ची का लेना है तो इस तरह से आपने मेजरमेंट कर लेनी है। तो हमने क्या किया है कि 3 इंच से हमने नीचे को निशान लगा लिए हैं नीचे वाली साइड पर। और इस तरह से अब हमने क्या करना है कि इस trouser को इस लाइन जो हमने ड्रॉ की है इसके ऊपर रख देंगे। यहाँ तक हमारा जो नीचे वाला है वो फोल्ड हो जाएगा और ऊपर वाला हमारा हिस्सा जो है इतना रह जाएगा बाकी। तो हमने क्या करना है कि इस तरह से इसको साइडों पर भी लाइन लगा लेनी है इस तरह से। मुझे ये थोड़ा trouser इससे खुला चाहिए तो इसलिए मैं इसको cutting जो है वो आगे से करूँगी। आपको जितना चाहिए, अगर आपके जो trouser सिलाई हुआ है उतना ही चाहिए तो आप उसके साथ साथ रख के ड्रॉ कर ले लाइन, और जितना मार्जिन सिलाई के लिए रखना हो तो आप रख सकती हैं। 1 या 1.5 इंच तो मार्जिन सिलाई के लिए आपको रखना ही होता है। इस तरह से हमने इसको भी कर लिया और ऊपर से हमने 2-2 इंच पर निशान लगा लिए हैं। अब हमने आसन का जो है मेजरमेंट कर लेनी है। इस तरह से करते हुए इसको भी यहाँ पर 1 इंच का हमने अब इधर से लेना है इसकी शेप देने के लिए गुलाई में। इससे जो है शलवार जो हमारी होती है trouser वो अच्छी रहती है कि इसमें खिंचाव नहीं आता और वह जल्दी फटती नहीं है। तो उसमें इस ये शेप जो होती है trouser के लिए, शलवार के लिए लाजमी होती है। तो इस तरह से आप ये वाली जो शेप है ज़रूर दिया करें। इस तरह से हमने 1 इंच पर रखते हुए नीचे से गुलाई दे दी है, जैसे आर्म होल की देते हैं उस तरह से। तो जी इस तरह से हमारे निशान पूरे हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसकी cutting कर लेंगे। तो इस तरह से मुझे कपड़ा ज़्यादा चाहिए तो मैं इस तरह से आगे से cutting करूँगी। आपको जितना कपड़ा चाहिए आप उसी हिसाब से cutting कर लें। इस लाइन के ऊपर ऊपर आपने cutting करनी है तो आप कर सकती हैं। अगर आपको डबल लाइन लगानी है तो डबल भी लाइन लगा सकती हैं आप। तो इस तरह से मुझे ये थोड़ा सा ज़्यादा खुला चाहिए तो मैंने इसको आगे से कट कर लिया है। और नीचे से इस तरह से देखें गुलाई में हम इसको शेप देते हुए इस तरह से ऊपर ले जाएंगे और इस तरह से हमारा जो है ये trouser cutting हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, ये मेरे पास पीस पड़े थे, ये हमारा जो सूट है उसके साथ का ही जो साथ में कमीज़ के साथ बॉर्डर मिलता है, ये वही कपड़ा है। इस तरह से हमने इसको फोल्ड करते हुए प्रेस लगा ली है, अच्छी तरह से इसको बिठा लिया है। अब हम इससे डिज़ाइनिंग करेंगे trouser पर। तो जी अब हम क्या करेंगे, पहले ऊपर वाला जो हिस्सा है हम उसको जोड़ लेंगे, इस तरह से सिलाई कर लेंगे। इनकी साइडों को हम सिलाई करेंगे पहले, जो आसन वाली हमारी सिलाई है उन दोनों सिलाइयों को पहले लगा लेंगे और फिर ऊपर से जो हमारा इलास्टिक वाली जगह होती है उसको भी सिलाई कर लेंगे। तो इस तरह से हम सिलाई करके आपके पास फिर दिखाते हैं। इस तरह से हमने सिलाई कर लिया है। अब हम क्या करेंगे कि इस तरह से हमने स्टिच लगा ली है। अब इसकी डिज़ाइनिंग करेंगे तो इस तरह से हमने इसको सीधा कपड़ा रखते हुए इस तरह से रखना है। इसकी उल्टी साइड ऊपर को ना आए, ये जो हमने लाइन ड्रॉ करनी है, निशान लगाने हैं डिज़ाइनिंग के, ये सारे सीधी साइड पर आने चाहिए। तो इस तरह से हमने रख लिया है और चार चार इंच पर ये पट्टियाँ हमने कट कर लेनी है। कि हमें पाँच पाँच पट्टियाँ हमें लगेंगी एक साइड पर और दूसरी साइड पर पाँच, तो दस टोटल हमने ये पट्टियाँ कट कर ली हैं। इस तरह से हमने क्या करना है कि इनको कट करके एक जो है मिड में रखेंगे, दरमियान में बिल्कुल ये जो हमारी क्रीज़ आ रही है जो हमने ये प्रेस के साथ बनाई हुई है, इसके ऊपर पहले रखते हुए हम इसको निशान लगाएंगे। लेकिन इससे पहले हमने क्या करना है कि जो हमने लाइन बनाई है इससे एक और नीचे वाली साइड पर हमने एक एक इंच पर रखते हुए एक और लाइन ड्रॉ कर लेनी है इस तरह से, और इस पर रखते हुए हम स्टिच करेंगे और ये जो ऊपर वाली लाइन है इधर तक हमारी जो सिलाई मुकम्मल हो जाएगी। हमें इतना चाहिए था ट्राउज़र ऊपर वाली सिलाई तक, तो नीचे वाला जो है ये सिलाई में आ जाएगा। तो इस तरह से हमने रखते हुए इस तरह से ले लिया है ये मिड में रखते हुए। अब हमने ढाई ढाई इंच पर निशान लगा लेने हैं सारे। दो हमारे इस साइड पर आएंगे और दो उस साइड पर आएंगे और एक में मिड में आएगा। तो इस तरह से करते हुए हमने ढाई ढाई इंच पर निशान लगाते हुए इस तरह से रख लिया है। अब हम क्या करेंगे कि इनको स्टिच कर लेंगे। ये देखिए ढाई ढाई इंच पर हमारे जो दरमियान बन रहा है। आपकी पट्टी की चौड़ाई कितनी है आप इस तरह से सेम लगाते हुए निशान कर सकती हैं। जितनी भी चौड़ाई होगी आपने उसके दरमियान में रखना है और इसका मीट बनाते हुए इस तरह से निशान लगा लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हमारा जो निशान मुकम्मल हो गए हैं। अब हम आपको इसकी Stitching बताएंगे कि किस तरह से आप इसकी Stitching कर सकते हैं। तो जी इस तरह से हमने इसको पहले फ़ोल्ड कर लेना है, एक ग्रीस बना लेनी है इस तरह से। तो इस तरह से निशान भी लगा सकती हैं आप इसको चौक के साथ। तो इस तरह से रखते हुए हम इसको दरमियान बनाते हुए इस निशान के ऊपर रखते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें और हमें लाइक तो ज़रूर किया करें हमारी वीडियो को, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। और आपको हमारा काम किस तरह का लगता है एक कमेंट प्यारा सा ज़रूर किया करें, तो हमें पता चलता है कि आपको हमारा काम पसंद आ रहा है कि नहीं। और जिन लोगों ने हमारी पिछली वीडियोस नहीं देखी वो जाकर विज़िट करें, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो जी इस तरह से हमने जो है ये सारी सिलाइयाँ जो है ये पट्टियाँ रखते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। तो इस तरह से हमने ये लगा ली है, आगे वाली भी हम आपको लगा के दिखाते हैं। तो इस तरह से हमने सारी लगा ली है। अब हम दूसरी साइड पर भी इसको इसी तरह से अटैच कर लेंगे और पहले निशान लगा लेंगे ताकि हमारी जो पट्टियाँ इधर उधर ना हो जाएँ और सेम इसके ऊपर ही हमारी आनी चाहिए। वैसे तो ये कॉटन लोन का जो कपड़ा फैब्रिक होता है ये इतना तंग नहीं करता, इसके ऊपर आप कपड़ा कोई भी डिज़ाइनिंग करें तो वो आसानी से हो जाती है। अगर आप किसी और कपड़े पर कर रही हैं डिज़ाइनिंग तो आप निशान ज़रूर लगाएं और अगर सिल्क वगैरह का कपड़ा है तो आप पिन अप कर लें। तो इस तरह से हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसको अंदर वाली साइड पर फोल्ड करते हुए उल्टी साइड हमने इस तरह से बाहर निकाल लिया, जो स्टिच लगाई थी हमने इसको इस तरह से रखते हुए हाफ हाफ इंच पर हमने निशान लगा लिए हैं और इसके ऊपर अब हम स्टिच लगा देंगे।
तो जी इस तरह से हमने इसको सबको स्टिच कर लेना है, सबको सिलाई कर लेना है। तो जी ये हमारी सिलाई मुकम्मल हो गई है। अब हम क्या करेंगे कि इसको सीधा कर लेंगे और इसको अंदर वाली साइड पर इस तरह से करते हुए इसके ऊपर एक और स्टिच लगा देंगे। इससे जो है फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। तो इसको हम आराम आराम से स्टिच कर लेंगे और इस पैर का हिसाब रखते हुए हमारी सिलाई बिल्कुल भी इधर उधर ना हो तो फिनिशिंग के साथ हमने इसको सिलाई कर लेना है। तो जी ये वाली सिलाई भी हमारी मुकम्मल हो गई है। अब हमने क्या करना है कि नीचे से हमने इसको फोल्ड करना है। नीचे वाली साइड से ऊपर वाली साइड को लाते हुए हम इसको सीधी साइड पर ही फोल्ड करेंगे। ये देखें इस तरह से आपको जितना भी मार्जिन रखना है वो आप अपनी मर्ज़ी से रख सकती हैं। अगर आप चाहती हैं तो आप सिलाई के ऊपर भी इसको इस तरह से रखते हुए स्टिच कर सकती हैं। तो मैंने थोड़ा सा आगे रखते हुए इसको इस तरह से स्टिच कर लिया है। ये देखें इस तरह से थोड़ा सा सिलाई से आगे बढ़ाते हुए कपड़े को स्टिच कर लिया है। तो इससे बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आएगी। और ये जो हमारे चौक के निशान हैं ये उतर जाएंगे, आपने घबराना नहीं है। अगर आप पेन वगैरह से लगाएंगे निशान तो वो फिर नहीं उतरते बाद में, आप पहले ही चौक वगैरह से निशान लगाया करें ताकि वो बाद में धोने के बाद रिमूव हो जाते हैं। तो जी ये वाली सिलाई भी हमारी मुकम्मल हो गई है। ये देखिए इस तरह से हमारी पीछे वाली साइड पर कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है और ऊपर वाली साइड पर भी ये देखें। और इस तरह से अब हमने क्या करना है, अगर आपने सिंपल रखना है तो सिंपल रखें, ये भी प्यारा लग रहा है। अगर आप चाहते हैं तो इस तरह से बटरफ्लाई भी आप बना सकते हैं। ये मैं आपको एक बनाकर दिखा देती हूँ। इस तरह से आपने लेना है कपड़े को और इस तरह से स्टिच करते जाना है और अच्छी तरह से लॉक कर लेना है ताकि ये धोने के बाद बाद में खुले नहीं। तो इस तरह से हम इसको दो तीन मरतबा पक्का कर लेंगे। अच्छी तरह से पक्का करने के बाद अगर आप इस सबको अगर इस तरह से बटरफ्लाई बनाना चाहती हैं तो आपकी मर्ज़ी है। छोटी बच्चियों को इस तरह के डिज़ाइन बहुत प्यारे लगते हैं तो आप बना सकती हैं। अगर आप चाहती हैं तो दो को बना लें और तीन छोड़ दें। तो मैंने तो सिर्फ़ दो दरमियान वाली जो है वो बना ली है। तो जी इस तरह से आपकी मर्ज़ी है, आपने सबको बनाना है तो सबको बना सकती हैं। अगर आप दो दरमियान में बना लेंगी इस तरह से तो ये भी प्यारी लगती हैं। अब आपकी मर्ज़ी है, इनके ऊपर आप बटन वगैरह कुछ भी लगा सकती हैं, मोती और वो भी प्यारे लगेंगे। तो इस तरह से आप अपनी मर्ज़ी से कुछ और भी डिज़ाइनिंग कर सकती हैं। तो इस तरह से मैंने सिंपल ही छोड़ दिया है। अब हम आपको ये वाली सिलाई लगाकर फाइनल लुक दिखाते हैं इसकी। ये देखिए कितना प्यारा हमारा ट्राउज़र का डिज़ाइन बनकर लोन फैब्रिक के ऊपर तैयार हो गया। तो आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में।